ये कोई फूलों की नरसरी नहीं, घर का बागी चाह है, जिसमें दो बहनों की लगन की खुश्बू है, उनकी महनत का रंग है दोनों बेहने जब कोरोणा से संक्रमत हुई तो उन्हों ने खाली वक्त को क्रियेटिविटी से भर दिया जो ही राची से फैशन डिजाइनिंग कर रही है छोटी बेहन जोती UPSC की तयारी कर रही है कोरोना काल में उन्होंने अपनी सोच को घर की आंगर में डाला और अपनी महनत से इसे बगीचे में तबदील कर दिया कोविट कहर में जिस प्रकार से नों ने हमारी भगनियों ने साकारात्मक रूप दिखाया पोजेटिव होने के बाद भी अपने घर में जो वेस्टेज समान थे जो डबबे थे टीम के डबबे हैं मा अपनी बीमार बेटियों को लेकर परिशान जरूर थी लेकिन उनकी लगन देखकर उन्होंने भी उनका साथ दिया इसी सकारात्मक सोच के साथ दोनों ने कोरोना को माद दी गार्डन का खाश्यत यह है कि हम दोनों बैनों ने वेस्टेज मेटरियोल को यूज़ करकी हमने इस पुरा घर को सजाया है टूटी बाल्टी फूटे मिट्टी के बरतन होटल से आए पैकिंग का सामान जिसे हम फेक देते हैं उसे इन दोनों बहनों ने एक सुन्दर आयाम दिया है लोग कहते हैं कि गाओं में हुनर नहीं होता लेकिन गाओं में भी हुनर दिखता है सिर्फ शाकारात्मक भाव लाने की जोरत है मन बनाने की जोरत है तो एक से एक आपको गाओं में भी शाकारात्मक दिखेगी महंगे गमले नहीं, महंगी डिजाइन नहीं इस बग्या में लगन की महक है, महनत का रंग है इस बगीचे में जोदी की आभा और जोही की महक है सोच अगर अच्छी और सकारात्मक हो तो किसी भी हालत में अच्छा काम किया जा सकता है इसी के बानगी ये बगीचा है विचार भले ही साधारन है लेकिन जजबात और जजबा आसाधारन है